तो गाइज आपका एक बार फिर से मोस्ट welcome है ऑनलाइन क्लास के अंदर, जहां पर कि आज हम नया टॉपिक स्टार्ट कर रहे हैं इंटीरियर फिट आउट। अब मेरे को एक चीज बताओ यार, इंटीरियर फिट आउट से क्या मतलब है, आप क्या समझते हो इंटीरियर फिट आउट होता क्या है, या क्या डिफरेंस है एक बेस बिल्ड प्रोजेक्ट में और एक इंटीरियर फिट आउट में? आवाज आ रही है भाई मेरी? खोल दो अपने माइक, खोल दो, बोलो क्या होता क्या है इंटीरियर फिट आउट और how it is different from base build project, बोलो भाई। हाँ जी मोहम्मद, आप बताओ, आप तो करना चाह रहे हो, आपके क्या माइंड में है, आपने क्या क्या आप कह रहे थे?
हाँ सर, मेरा जो है इंटीरियर मतलब जो भी है इंटीरियर फर्नीचर सर, अ, जो लूज फर्नीचर हो गए, फिक्स फर्नीचर्स हो गए, पार्टीशंस हो गए, या ऑफिस सेटअप हो गया तो ऑफिस सेटअप के जैसे इंटीरियर पार्टीशन, एल्यूमिनियम पार्टीशन जो भी इंटीरियर में आता है, मैं वही समझ के चल रहा हूँ।
तो बेस बिल्ड और कुछ आइडिया है बेस बिल्ड और इंटीरियर फिट आउट में क्या डिफरेंस होता है बेसिकली? देखो बेस बिल्ड में तो हमारा जो है, बेस बिल्ड जो प्रोजेक्ट होते हैं उनमें आर सी सी का ज्यादा यूज होता है, आर सी सी स्टील, ठीक है ना, जब तक वो स्ट्रक्चर बेस पे है, जिस दिन वो फिनिशिंग में आएंगे उस दिन फिनिशिंग का, बट उनमें फिनिशिंग में होता क्या है, उनमें फिनिशिंग में होगा टाइल्स होगा, इंटीरियर का काम उसमें ज्यादा नहीं होता, टाइल्स होता है, फॉल सीलिंग हो गया तो हो गया, नहीं तो फॉल सीलिंग भी नहीं करते हैं उसमें, ठीक है। वो एक रॉ स्ट्रक्चर दे देते हैं आपको, वो एक बिल्डिंग बना के दे देंगे, घर जैसा बनाया, घर जब बनता है तो जैसे आप फ्लैट लेते हो, सपोज करो आपने फ्लैट लिया, फ्लैट भी सेमी फर्निश होता है, उसमें सिंक लगा हुआ होता है, बाथरूम के कमोड लगे होंगे, हैंड वॉश लगा होगा, है ना, और क्या बोलते हैं शावर वगैरह लगे होंगे, खिड़की दरवाजे वगैरह ये लगे होंगे, फ्लोरिंग लगा होगा, वॉल्स पे पेंट प्लास्टर हो गया तो ठीक है, नहीं हुआ तो वो भी नहीं, प्लास्टर करके छोड़ दिया उन्होंने, ठीक। बट जब हम जाते हैं घर के अंदर तब हम अपने हिसाब से उसको डेकोरेट करते हैं, डेकोरेट करते हैं, है ना, उसमें फिर फर्नीचर परचेज करते हैं, पेंटिंग वगैरह, फॉल सीलिंग वगैरह, टाइल्स अगर हमारे को पसंद नहीं आ रही है फ्लोरिंग चेंज कर देते हैं, फिर अगर कहीं पे मिरर्स कैसे लगने हैं या फिर कोई हमें डेकोरेटिव आइटम्स लगाना है वो कैसे लगाना है, वो चीज़ें आती है। और हमारा जब कमर्शियल की बात हो तो कमर्शियल में बहुत कुछ है। कमर्शियल में फिर जो हमारी आती है एच वी ए सी की ड्राइंग्स, इलेक्ट्रिकल आती है, एच वी ए सी आती है, प्लम्बिंग फायर फाइटिंग आती है, फिर आपका ये I T आती है, I T की जो है वो आती है, I T services की जो केबलिंग होती है, उसके बाद जो है आपका उसमें सैनिटरी वर्क्स आते हैं प्लम्बिंग फायर फाइटिंग में, ठीक है। तो वो बहुत सारे आइटम्स होते हैं। अब हमारे पास जो है फिनिशिंग की बात करें, अगर हम सी एंड आई, देखो क्या होता है, सी एंड पैकेजेस होते हैं, अलग अलग पैकेजेस होते हैं सिविल इंटीरियर के अंदर, अलग अलग पैकेजेस होते हैं। कौन कौन से पैकेजेस होते हैं, अगर हम मोटा मोटा बात करें उसको हम अब क्योंकि यहाँ पर जब फिनिशिंग की बात आती है ना, तो हमें यहाँ पर क्या चाहिए होता है, हमें यहाँ पर चाहिए होता है एक स्किलफुल मैन पावर, एक स्किलफुल कॉन्ट्रैक्टर। क्या चाहिए हमारे को? एक स्किलफुल कॉन्ट्रैक्टर चाहिए जिसके पास एक्सपर्टीज हो। अब यहाँ पर वो बेस बिल्ड वाला नहीं चाहिए, लोहा लंगड़ वाला नहीं चाहिए होता हमारे को कि जो कुछ भी कर रहा हो, या मतलब जिसको ज्यादा जो फिनिशिंग, क्योंकि जब interior fitout fitout की बात आती है ना, तो यहाँ पर जो है एक्सपर्टीज ही है। क्योंकि अगर आप जैसे सिविल इंटीरियर वाला क्या होता है, वो एक कह सकते हैं ना, वो इतना अच्छी क्वालिटी का बन, मतलब कह सकते हैं यार उसका फिनिशिंग इतना अच्छा नहीं होता है। हम जो है कॉलम पे प्लास्टर और पेंट क्यों करते हैं? कॉलम पे हम प्लास्टर और पेंट क्यों करते हैं? कॉलम पे प्लास्टर करने का मतलब क्या होता है? कॉलम पे हम प्लास्टर क्यों करते हैं भाई, या आर सी सी स्ट्रक्चर के ऊपर प्लास्टर क्यों करते हैं? अपनी कमियों को छुपाने के लिए यार, हनी कॉम्बिंग होता है या कुछ भी है। अदरवाइज कभी तुमने देखो जो बड़े स्ट्रक्चर होते हैं, मेगा स्ट्रक्चर होते हैं, जैसे मेट्रो के पिलर्स हो गए या कोई आर सी सी का जो स्ट्रक्चर है, कभी इस पे प्लास्टर होते हुए देखा है? देखा कभी? नहीं देखा है, नहीं होता ना उस पर। डैम्स वगैरह पे देखा है प्लास्टर पेटते हुए? जो हैवी स्ट्रक्चर होते हैं उन पे कभी भी नहीं, उनकी ग्रेड ऑफ कंक्रीट इतना अच्छा होता है, स्पेस मतलब कहते हैं उसमें स्पेशल जो है फिनिशिंग इसकी इतनी अच्छी होती है कि हमें उसको प्लास्टर करने की जरूरत नहीं होती है। प्लास्टर क्या है, वो तो हम अपनी कमियों को छुपाने के लिए यूज करते हैं। प्लास्टर को जो प्लास्टर करते हैं वो हम अपनी कमियों को छुपाने के लिए करते हैं, ठीक है। जैसे हनी कॉम्बिंग वगैरह है या स्टील कहीं पे बाहर दिख रहा है, तो उसको कवर करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, प्लास्टर का यूज करते हैं, प्लास्टर पेंट्स वगैरह करते हैं। अदरवाइज कभी आर सी सी स्ट्रक्चर पे प्लास्टर नहीं किया जाता है, ठीक है। उसकी फिनिशिंग इतनी अच्छी आनी चाहिए कि आपको प्लास्टर की जरूरत ही ना पड़े। हम अपनी कमियों को छुपाने के लिए प्लास्टर को करते हैं, ठीक है। तो तुमने देखा होगा हम जो बात कर रहे थे, क्या बात कर रहे थे हम लोग कि कौन कौन से पैकेजेस होते हैं। हम लोग अलग अलग पैकेजेस के अंदर जो है अपने प्रोजेक्ट को सिविल इंटीरियर इंटीरियर फिनिशिंग के अंदर करते हैं, ठीक है। अलग अलग पैकेजेस देते हैं। तो पहला जो हमारा होता है C and I, C and I मतलब civil and interior, civil work. अब हमारा सिविल वर्क जो है एक पैकेज हो गया, फिर आता है आपका इलेक्ट्रिकल पैकेज, इलेक्ट्रिकल, फिर आता है थर्ड क्या, H V A C, H V A C, fourth आता है प्लम्बिंग एंड प्लम्बिंग का आता है अलग प्लम्बिंग, फिफ्थ आता है plumbing fire fighting, fire fighting, ठीक है। उसके बाद आता है सिक्स क्या, एच वी एस, ये क्या बोलते हैं इसका, क्या बोलते हैं आपका I T, I T का आता है, I T packages. और क्या हो सकता है भाई, और क्या होता है सी एंड आई के अंदर, और पैकेजेस कौन से होते हैं? <clears throat> और क्या हो सकता है, ठीक है। मेजरली यही हमारे जो है मेन पैकेजेस होते हैं, C and I, electrical, H V A C, plumbing, fire fighting हो गया, और I T, I T, ठीक है, ये हमारे। अब सी एंड आई में क्या होगा, अगर हम यहाँ पर बात करें हमारे इसकी, तो इसमें सी एंड आई में क्या होगा, इसमें सी एंड आई में क्या होगा, सिविल इंटीरियर के अंदर क्या होगा हमारा, ऑलरेडी देखो क्या होता है स्ट्रक्चर। देखो कभी भी जो है ना, आप कभी भी जो हमारा सिविल इंटीरियर का जो काम होता है, इंटीरियर फिट आउट का, हम लोग मान लो जैसे कोई डी एल एफ की बिल्डिंग है या कोई भी तुम्हारा घर ही है, तुमने किराए पे दे दिया, तुमने रेंट पे दे दिया, रेंट पे दे दिया, तो जो तुम्हारा किराएदार आएगा वो तुम्हारे स्ट्रक्चर को कभी छेड़ेगा नहीं, तुम्हारे स्ट्रक्चर को डैमेज नहीं करेगा, ठीक है। आर सी सी मेंबर को, खास तौर पर आर सी सी मेंबर को कभी डैमेज नहीं करेगा, जो स्ट्रक्चर मेंबर है उनको कभी नहीं छेड़ेगा वो, समझ गए। वो के वो हो सकता है तुमने अगर लंबे टाइम के लिए उसको लीज पे दे दिया, मान लो पांच साल के लिए, दस साल के लिए लीज पे देते, तो हो सकता है वो ब्रिक वर्क वगैरह को, वो जो पार्टीशन वॉल वगैरह है उनको वो डैमेज करेगा, वो तोड़ेगा, अपने हिसाब से उस एरिया को, स्पेस को मॉडिफाई करेगा, लेकिन वो कभी भी आर सी सी स्ट्रक्चर को नहीं छेड़ेगा, समझ गए, कभी भी वो आर सी सी स्ट्रक्चर को नहीं छेड़ेगा। तो यहाँ पर जो सिविल इंटीरियर के अंदर हमारा जो आ, अगर हम बात करें सिविल की बात करें, सिविल में जो क्या हो सकता है काम, सिविल में काम क्या हो सकता है, ब्रिक वर्क हो सकता है, ब्रिक वर्क या ब्लॉक वर्क, ठीक है ना, ब्रिक वर्क या ब्लॉक वर्क हो सकता है। और क्या हो सकता है, और क्या हो सकता है यहाँ पर, यहाँ पर जो है और हो सकता है तुम्हारा पार्टीशन का काम, पार्टीशन वॉल का, ठीक है, पार्टीशन वॉल। अब पार्टीशन वॉल में जो है हमारा मटेरियल क्या लग सकता है, जिप्सम, जिप्सम, ठीक है, gypsum, gypsum board, gypsum board भी, अब जिप्सम बोर्ड भी अलग अलग तरीके के आते हैं। क्या होता है जिप्सम बोर्ड में, जिप्सम बोर्ड क्या होता है, जिप्सम बोर्ड देखा है, पी ओ पी बोर्ड देखे कभी? हाँ भाई, जिप्सम बोर्ड देखे हैं? बोलो भाई, जिप्सम बोर्ड देखे हैं कभी?
देखें सर, देखें।
ठीक है ना, एक तो नॉर्मल आते हैं और एक आते हैं fire rated board, pink colour के देखे होंगे, पिंक कलर के जो होते हैं वो फायर रेटेड बोर्ड, ठीक है, फायर रेटेड मतलब उनकी कम से कम जो चार घंटे की उनकी फायर रेटिंग होती है, कम से कम फोर चार घंटे की उनकी फायर रेटिंग होती है, ठीक है।
देखिए सर।
तो जिप्सम बोर्ड का हम लोग जो है इंटीरियर फिट आउट का पार्टीशन का काम कर सकते हैं। और क्या होगा इसमें, सिविल इंटीरियर के अंदर पेंट वर्क हो सकता है, पेंटिंग हो सकता है, पेंटिंग, फ्लोरिंग, ये सारी चीजें किसमें आएंगी, ये आपकी जो है सीलिंग, सीलिंग ये आपकी किसमें आएंगी, सिविल इंटीरियर के अंदर आएंगे, ठीक है, सिविल और इंटीरियर में ये आ जाएंगे। इलेक्ट्रिकल में क्या आएगा भाई, माइक ऑफ हो गया। इलेक्ट्रिकल में क्या आता है, इलेक्ट्रिकल वर्क, ये हम बाद में जो है पैकेज वाइज जाएंगे जब हम अलग अलग करेंगे इनको। इलेक्ट्रिकल में इलेक्ट्रिकल का काम आएगा। एच वी ए सी में क्या होता है, एच वी ए सी क्या होता है, एच वी ए सी क्या होता है,
Heat, ventilation, air conditioning.
हाँ, तो मतलब क्या होता है, जो हमारे जो हम लोग नॉर्मली घरों में तो हमें एक विंडो एसी से या स्प्लिट एसी से काम चल जाता है, है ना, एक नॉर्मल उसमें विंडो एसी। लेकिन जब कमर्शियल की बात करते हैं तो कमर्शियल में क्या होता है, कमर्शियल में हम लोग क्या करते हैं, डक्ट्स वगैरह लगाते हैं, चिलर प्लांट्स लगते हैं। फिर वहां से जो है चिलर प्लांट से जो है आपका आ, क्या बोलते हैं, फ्लोर टू फ्लोर जो है हम लोग डक्ट्स के थ्रू जो है वेंटिलेशन पर को करते हैं, ठीक है। डक्ट के थ्रू जो है वेंटिलेशन ले जाते हैं। उसमें इनलेट डक्ट भी होती है, आउटलेट डक्ट भी होती है, मतलब फ्रेश एयर डक्ट और फॉल्स एयर डक्ट, जो रिटर्न जो रिटर्न मारते हैं, रिटर्न बोलते हैं, रिटर्न डक्ट जो है वो होती है, ठीक है। तो वो एच वी ए सी, वो हम लोग एच वी ए सी के टाइम पे हीट वेंटिलेशन जो है हमारा, ठीक है, एयर कंडीशनिंग वगैरह वो जो है हम लोग ये यूज करते हैं। थर्ड में प्लम्बिंग में क्या होगा, प्लम्बिंग में होगा आपका जो है प्लम्बिंग, जो प्लम्बिंग मतलब जो आपके वॉशरूम्स वगैरह हैं, वॉशरूम वगैरह में जो हम पानी वगैरह के जो फैसिलिटी प्रोवाइड करें, किचन एरिया है तो वहां पर जो है किचन एरिया में आपका जो भी हम सर्विस दे रहे हैं पानी वगैरह के लिए, तो वो आपका प्लम्बिंग में आएगा। फायर फाइटिंग क्या है, फायर फाइटिंग जो है आपने देखा होगा कमर्शियल में जो है स्प्रिंकलर वगैरह लगे होते हैं, प्लम्बिंग फायर फाइटिंग की लाइन बिछी होती है, ठीक है। तो वो सारी चीजें जो है हम लोग फायर फाइटिंग के अंदर आता है। मतलब आग लगने की सिचुएशन में क्या करेंगे, वो हमारा जो इमरजेंसी जो सिस्टम होता है फायर का, वो उसको हम लोग फायर फाइटिंग के अंदर आते हैं, ठीक है। उसके बाद है I T. I T क्या है हमारा, नेटवर्किंग, इंटरनेट ऑफिस है, ऑफिस के अंदर इंटरनेट की कनेक्टिविटी देना, हर डेस्क पे इंटरनेट कनेक्टिविटी देना। सेकेंडली जो हमारा ये आता है, क्या बोलते हैं, जो कैमराज लगे होते हैं, सारे कैमरा वगैरह का सिक्योरिटी बोलते हैं, सिक्योरिटी कैमरा, सिक्योरिटी रूम होता है ना, बड़े बड़े ऑफिसेज के अंदर सिक्योरिटी रूम होता है, ठीक है, जहाँ से वो पूरे के पूरी बिल्डिंग को मॉनिटर करते हैं या अपने फ्लोर को मॉनिटर करते हैं, ठीक है, पूरे फ्लोर को मॉनिटर करते हैं, तो वो हमारी I T के अंदर आता है, ठीक, I T में। अब जो है इनकी ड्राइंग्स होती हैं, हमारी जो ड्राइंग्स होती हैं, तो इसको हम लोग एक एक करके करते हैं। सिविल इंटीरियर की ड्राइंग्स अगर हम बात करें, कोई एक फ्लोर है तो उसको हम लोग कैसे देखते हैं, जो हमारा फ्लोर प्लान होता है इंटीरियर फिट आउट का, वो किस तरह से दिखता है, ठीक है। जैसे आप ये देख रहे हो, ये हमारा एक फ्लोर का प्लान है, ठीक है, ये फ्लोर का प्लान है, ठीक, ये फ्लोर प्लान है। अब इसमें देखोगे अगर ये फ्लोर प्लान में, तो ये जो है हमारा फ्लोर प्लान, ठीक है, तो इसमें ये क्या है हमारा, ये है हमारी टेबल्स लगी हुई है, यहाँ पे ब्रेकआउट एरिया है। ब्रेकआउट एरिया क्या होता है मालूम है? ब्रेकआउट एरिया किसको बोलते हैं? ब्रेकआउट एरिया, हाँ भाई, ब्रेकआउट एरिया क्या होता है? कैफेटेरिया, हाँ कैफेटेरिया, कैफेटेरिया, ठीक है, ब्रेकआउट मतलब कैफेटेरिया, ठीक है, कैफेटेरिया है।
कैफे वगैरह। कैफे।
यहाँ पे हम लोग जो है लंच वगैरह जो है, जो स्टाफ जो है आपका लंच वगैरह करेगा, उसको हम लोग ब्रेकआउट एरिया कहते हैं।
ठीक, ब्रेकआउट एरिया है। उसके बाद जो है नेक्स्ट, ये ये नाम पता होना चाहिए क्योंकि कई बार जो है ना ये चीजें आती हैं, पता होना चाहिए ये चीजें, ठीक है। उसके बाद जो है जैसे ये हमारा ये यहाँ पर लगा रखा है, ये कि हमारा ये एक मीटिंग रूम है, यहाँ पर क्या है, ये मीटिंग रूम है, ये मीटिंग रूम है, ठीक है। और ये लिफ्ट है, ये लिफ्ट शाफ्ट है यहाँ पर, ये क्या है, लिफ्ट शाफ्ट। मतलब ये जो एरिया है, ये ग्रे ग्रे में जो दिख रहा है ना, ये ग्रे वाला क्या पार्ट है, ये क्लाइंट का पार्ट है, क्लाइंट मतलब ऑनर का, इसमें हमें कुछ नहीं करना है, ये क्लाइंट का पार्ट है, ठीक है। ये ग्रे वाला जो है ये क्लाइंट का है। जैसे लिफ्ट शाफ्ट है, यहाँ पर आप कुछ नहीं कर सकते हो, ठीक है। ये शाफ्ट है, शाफ्ट समझते क्या होता है, हमने बात किया था ना शाफ्ट, शाफ्ट क्या होता है, शाफ्ट क्या होती है, हाँ जी, शाफ्ट क्या होता है, शाफ्ट
Vertical surface.
है
Vertical surface.
What
किस लिए होती है, शाफ्ट का Purpose क्या होता है, क्या होता है भाई शाफ्ट का पर्पस है,
duct?
पाइप वगैरह वगैरह।
तो वेरियस पर्पस हो सकता है। तो पाइप के लिए हो सकता है, वेंटिलेशन के लिए हो सकता है, लिफ्ट्स के लिए हो सकता है, एक कई सारे पर्पस हो सकते हैं उसके लिए।
क्या चीज? हाँ, मतलब अलग अलग तरीके की शाफ्ट होती हैं, वेंटिलेशन शाफ्ट होती है आपकी जो है लिफ्ट शाफ्ट होती है, फ्रेश एयर शाफ्ट होती है, और आपकी I T. देखो अब ये कमर्शियल है, ठीक है, अब ये कमर्शियल प्रोजेक्ट है, तो इसमें अलग अलग तरीके के आपको शाफ्ट नजर आएंगे, हर मतलब अलग अलग तरीके की शाफ्ट। जैसे शाफ्ट सिक्सटीन है, एक शाफ्ट फिफ्टीन है, सोचो पंद्रह शाफ्ट है, फिर लिफ्ट शाफ्ट नंबर ट्वेल्व है, ठीक है। लॉबी एरिया है, लॉबी क्या होता है, लिफ्ट के बाहर जो एरिया होता है ना, लिफ्ट के बाहर जो एरिया होता है, common area, that is called lift lobby, that is called lift lobby. तो ये है, फिर एक यहाँ पर शाफ्ट है, ठीक है, फिर यहाँ पर एक शाफ्ट है, तो शाफ्ट ही शाफ्ट एफ एच सी, ये एफ एच सी रूम है, ठीक है। फायर हाइड्रेंट यहाँ पे लगा हुआ है, फायर हाइड्रेंट समझते हो ना, फायर हाइड्रेंट समझते हो, जो फायर दिखाऊंगा मैं, फायर हाइड्रेंट यहाँ पे लगा हुआ है एफ एच सी, ठीक है। फिर ये लिफ्ट लॉबी है, यहाँ पर ये लिफ्ट लॉबी है। तुमने देखा होगा जब मॉल्स वगैरह में जाते होगे तो लिफ्ट के सामने जो है एक फायर हाइड्रेंट लगा रहता है, ठीक है ना, जहाँ पे मतलब इमरजेंसी में कभी आग लग जाए तो वहां से आप पाइप उसको कांच को फोड़ के जो है पाइप को ले आ सकते हो, तो वो चीज है वो, ठीक है। वहां पर वो पाइप की उसकी शाफ्ट की ये ये एक्चुअली प्लम्बिंग शाफ्ट है, या फिर ये उसके लिए स्पेशली जो है फायर हाइड्रेंट शाफ्ट है वो, ठीक है, वो चीज है। फिर उसके बाद जो है आप यहाँ पर स्टोर रूम देख रहे हो, ये अब ये जो ये वाला एरिया है ना जो हमने कंस्ट्रक्ट किया है, ये ये हमारा क्या है, ये हमारा अपना ऑफिस फ्लोर है, ठीक है। तो ऐसी ये सिक्योरिटी यहाँ पर, यहाँ पर सिक्योरिटी गार्ड का बैठने का है, ठीक। उसके बाद जो है यहाँ देखोगे आप तो यहाँ पर एक फिर ये रेप्रो रेप्रो एरिया है, यहाँ पे मीटिंग वगैरह आप कर सकते हो, वो एरिया है, ये रेप्रो एरिया है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर ए एच यू, यहाँ पर ए एच यू यूनिट है, ए एच यू रूम है ये, इसको बोलते हैं air handling unit, air handling unit मतलब जो पूरे फ्लोर पे ऐसे दो दो पार्ट होंगे, पूरे फ्लोर पे तो नहीं फेंक रहा होगा, अलग अलग, मतलब इधर का इस वाले पोर्शन का ए एच यू रूम इधर है, ए एच यू वन, इधर वाले पोर्शन का हाफ पे एक, मान लो इसलिए दो और बनाए गए हैं कि मान लो जो है कभी दो अलग अलग, मतलब पूरा स्पेस एक क्लाइंट ना ले लेके दो क्लाइंट ने लिया हो तो अलग अलग होना चाहिए, सेपरेट। इसके लिए दो अलग अलग ए एच यूज रखे गए हैं एक फ्लोर पे, कि इधर वाला जो है हाफ इधर वाले के लिए और हाफ इधर वाले के लिए, ठीक है ना। तो ए एच यू, ये ए एच यू है, एयर हैंडलिंग यूनिट, ये इधर वाले स्पेस के लिए है, ठीक है। ये A H U number two होगा, ये फोर है, टू कहाँ है, टू यहाँ कहीं होगा फिर, इसका मतलब है टू और थ्री, हाँ ये रहा, ये एच यू नंबर थ्री है। तो मतलब इसका मतलब अलग अलग है, इसमें भी इसमें भी अलग अलग पार्ट में है भाई, इसमें अलग आधे पे इधर वाला आ रहा होगा, आधे पे इधर वाली आ रही होगी, वो हम बाद में देखेंगे जब एच यू की ड्राइंग पढ़ेंगे, एच वी ए सी की ड्राइंग पढ़ेंगे, उसमें क्लियर हो जाएगा, ठीक है, कहाँ पे कौन सी, कहाँ तक कौन सी वाले ए एच यू सर्विस दे रहा है, ठीक। तो वैसे ही है, ये देखो, ये ये क्या है, ये हमारे ये हमारे डेस्क है, ऑफिस डेस्क देखे होंगे तुमने, ऑफिस डेस्क है ये सारे के सारे, ये इसको बोलते हैं क्या, इसको क्या बोलते हैं इस एरिया को, वर्किंग स्पेस, इसको बोलते हैं वर्किंग स्पेस एरिया, ठीक है। ये वर्किंग स्पेस एरिया में काउंट होता है, ठीक। तो ये वर्क स्टेशन लगे हुए हैं, इनको बोलते हैं वर्क स्टेशन। और बीच में ये क्या है, ये पैसेज है, ये बीच में क्या है, ये पैसेज एरिया है, ठीक है, ये पैसेज एरिया पूरा। और फिर जो है यहाँ पर ये टी डी आर होगा, इनका कोई रूम है, टी डी आर रूम, यहाँ पर कोई मीटिंग वगैरह हो रही होगी, रैपरो रूम है इनका, ठीक है। अपने अपने क्लाइंट अपने अपने हिसाब से नाम रखते हैं अपने अपने रूम का, ठीक है। ये हब रूम है, हब रूम क्या होता है, हब रूम होता है, हब रूम है यहाँ पर, ठीक है। हब रूम मतलब क्या होता है, जहाँ पर हमारे जो I T के जो वो लगते हैं ना, पैनल्स वगैरह रखते हैं लोग, उसको हब रूम कहते हैं, ठीक है। यहाँ पर ये इधर का हब रूम है, ये हब रूम है, ठीक। उसके बाद जो है यहाँ आए, यहाँ पर जो है, यहाँ पर हमारा एक यहाँ पर था, क्या बोलते हैं, लिफ्ट लॉबी हो गया, यहाँ पर हब रूम हो गया, ये हमारा मीटिंग, इधर की तरफ जाएंगे तो ये क्या है, कोलेबोरेशन, यहाँ पर मीटिंग्स वगैरह होती हैं, यहाँ पर प्रोजेक्टर वगैरह लगा रखा है, देख रहे हो ये, इसका मतलब क्या है, ये प्रोजेक्टर लगा रखा है, ये प्रोजेक्टर लगा रखा है। तो जो है यहाँ पर इस तरीके से इसको बैठने के लिए सिटिंग लगा रखा है, यहाँ पे प्रोजेक्टर है ऊपर से, और वो यहाँ पर बोर्ड लगा रखा है, प्रोजेक्टर स्क्रीन पे जो है मीटिंग वगैरह हुआ करेंगे, तो वो उसके लिए है। तो ऐसे ये केबिन, अलग अलग केबिन रूम्स हैं, ये है, ठीक है। उसके बाद ये पैसेज है, इधर से गए इधर से गए तो यहाँ पर जो है ये आ गया। उसके बाद ये हो गया, ये हो गया, ये फिर मीटिंग, ये बोर्ड रूम है। बोर्ड रूम समझते हो क्या होता है, जहाँ पे बड़े बड़े मीटिंग्स वगैरह होती हैं, बड़ा बड़ा रूम, बड़ा मीटिंग रूम समझ लो, छोटा मीटिंग रूम है, बड़े मीटिंग रूम को हम लोग बोर्ड रूम कहते हैं, जहाँ पे बोर्ड्स वगैरह की मीटिंग होती है, ठीक है, वो बोर्ड रूम हो गया तुम्हारा। तो ये क्या है, ये टी डी आर है, स्टोर है, ये स्टोर है, जैसे ऐप स्टोर बना रखा है। फिर इसमें इसमें नया आइटम भी होंगे, कुछ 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 नए आइटम। कभी तुमने फोन बूथ सुना है? फोन बूथ, फोन बूथ सुना है? हाँ भाई, फोन बूथ सुने हैं? फोन बूथ क्या होते हैं? ऑफिस के अंदर देखा है किसी ने फोन बूथ?
देखा है किसी ने फोन बूथ? क्या होता है, जैसे ऑफिस में जैसे मान लो तुम्हें कोई पर्सनल बात करनी है, कोई मीटिंग में बात करनी है, क्लाइंट से बात करनी है, बाहर बात करनी है, या फिर कोई पर्सनल खुद की बात है, तो आप एक फोन बूथ होता है, वो छोटा सा रूम होता है, दो बाई दो का या तीन बाई दो का बना देंगे उसको, और उसके अंदर आप जाके बात कर सकते हो सीक्रेटली। तो वो वो स्पेस भी ऑफिस में बनाया हुआ होता है, ठीक है, वो स्पेस भी ऑफिस में बनाया हुआ होता है, ठीक है। उसके बाद जो है यहाँ देखोगे तो ये क्या है, यहाँ आए तो ये क्या है, ये हमारी ये ऑफिस है, तो यहाँ पर ये चीज़ क्या है, यहाँ पर रैंप है, रैंप है मतलब यहाँ से जो फ्लोर से है ये नीचे की तरफ क्या आ रहा है आपका, रैंप आ रहा है, रैंप समझ रहे हो ना, हल्का सा स्लाइड है, रैंप है ऑफिस के अंदर ही। और ये क्या लगा रखे हैं इसने, जैसे मेट्रो में नहीं होते, मेट्रो में पंचिंग कार्ड, पंचिंग मशीन वाले, तो वो लगा रखे हैं, ठीक है। आपके पास भी जो होता है, आपके पास भी इलेक्ट्रॉनिक कार्ड होता है जिससे कि आप एंट्री कर सकते हो, अदरवाइज बिना बिना कार्ड के आप एंट्री नहीं कर सकते हो, तो वो चीज़ है। और ये रिसेप्शन एरिया है, यहाँ पर रिसेप्शन एरिया है, यहाँ पे लिखा हुआ है फायर रेटेड, देखो यहाँ पे लिखा हुआ है, देखो यहाँ पर ये जो ये, ये जो ये वाली ये, ये जो वॉल्स है ना, ये वाली क्या है, फायर रेटेड पार्टीशंस की वॉल्स हैं। ये क्या है, फायर रेटेड पार्टीशन की वॉल है ये। और इधर भी होगी, इधर की तरफ भी बनानी चाहिए थी, इन्होंने इधर बना रखी है फायर रेटेड वॉल्स, मतलब मान लो कभी आग लग जाए तो ये इधर की तरफ फैलेगी नहीं, ठीक है, तो वो है। फिर ये रैंप है इधर की तरफ, और यहाँ पर जो है आपका ये कैबिन्स हैं, और इधर आ गए, इधर आ गए, इधर आ गए, आ गए type two T D R. उसके बाद जो है आपका इधर की तरफ ये सारे के सारे ये जो है ये ये देखो ये ये जो है ये मीटिंग रूम्स हैं, ये सीनियर्स के रूम्स हैं, ठीक है। ये ये जो है I D F room हो गया, ये I D F उधर भी था ना एक I D F, यहाँ पर भी एक I D F, ये एच यू भी था, हब रूम था, और ये I D F room है, ठीक है। I D F room मतलब ये एक ढंग से सिक्योरिटी रूम है, एक समझ लो ये वाला सिक्योरिटी रूम है, ठीक। उसके बाद जो है यहाँ पर इधर आए तो इस तरफ वॉशरूम ही था क्या, वॉशरूम इधर ही दे रखा है एक ही जगह पे। इधर आए तो यहाँ पर ये हमारा वॉशरूम है, ये जेंट्स टॉयलेट हो गया, ये जेंट्स टॉयलेट है, और ये लेडीज टॉयलेट हो गया, इधर लेडीज टॉयलेट है, ठीक है। इधर की तरफ से इसकी एंट्री है, इधर की तरफ से इसकी एंट्री है। ब्रेकआउट एरिया, वही ब्रेकआउट एरिया इधर भी दे रखा है इन्होंने, फिर यहाँ से भी एंट्री दे रखा है, ठीक है। और <clears throat> अब इसमें मेन, इसमें कुछ समझ में आ रहा है क्या है ये, आया समझ में, ड्राइंग समझ में आ रही है? अब इसमें बताओ कि आपको क्या क्या आइटम करने पड़ेंगे, <clears throat> आपको आइटम क्या क्या करने पड़ेंगे। देखो इसमें जो ये दिखा रखा है ना, ये जो इसने मेजेंटा लाइन में दिखा रखा है, ये मेजेंटा लाइन में जो दिखा रखा है ये हमारा क्या है, ये मेजेंटा लाइन में, ये मेजेंटा लाइन में क्या है, ये ये हमारा पार्टीशन वॉल है, ठीक है। ये क्या है, हमारा पार्टीशन वॉल है।
समझ गए। ये मैजेंटा लाइन में जो भी है ना, ये आपने पार्टीशन वॉल है। और ये जो कॉलम के चारों तरफ देख रहे हो, कॉलम पे चारों तरफ क्या है, यहाँ पर कॉलम के चारों तरफ अगर हम देखेंगे तो यहाँ पर हमने क्या कर रखा है, पी ओ पी कर रखा होगा, पी ओ पी पनिंग कर रखी होगी, पी ओ पी से इसको कवर कर रखा होगा, समझ हो। पेंट कॉलम को जो है पी ओ पी से कवर किया हुआ है आपने, या आपने जो है इस जिप्सम बोर्ड से, इन्होंने अभी देखना पड़ेगा वो आइटम, अदरवाइज जिप्सम बोर्ड से हमारा एक्चुअल देखो कॉलम का जो साइज होगा ना वो अलग होगा। हमारा कॉलम का ये अंदर है और इसके बाहर देखो हल्का सा छोड़ के स्पेस देके ना इन्होंने कॉलम को कवर कर रखा है जिप्सम बोर्ड से, जिप्सम बोर्ड से इन्होंने कवर कर रखा है, ठीक है। तो हमने जो स्ट्रक्चर, अब हमें इसमें क्या क्या कैलकुलेट करना पड़ेगा। अगर हम सिविल की बात करें तो हमें क्या क्या कैलकुलेट करना है इसमें। सबसे पहले सिविल से अगर हम जाके देखें तो सबसे पहले हमें इनकी जिप्सम बोर्ड की लेंथ लेनी पड़ेगी, सेम जैसे कि आप वॉल की लेंथ लेते हो, जैसे कि आप वॉल की लेंथ लेते हो, सेम ऑटो कैड में हमें वैसे ही करना पड़ेगा। कैसे करेंगे इसको, यहाँ से अगर हम पकड़ेंगे लीनियर से तो यहाँ से पकड़ेंगे, ठीक है, और आप एक एक करके जो है लेते जाओगे, आप एक एक करके जो है अपने डायमेंशन को लेते हुए चलोगे। यहाँ से आपका जो है पूरा मार लो बेशक से एक बारी में। अब आपको अलग अलग करना पड़ेगा, ठीक है, क्या है आपको अलग अलग दिखना पड़ेगा, क्योंकि जो है आपका इसका क्या बोलते हैं, इसका फायर रेटेड अलग दिखाना पड़ेगा और जिप्सम का अलग दिखाना पड़ेगा। ये इंटीरियर फिट आउट ना बेस बिल्ड से ज्यादा कॉस्टली होता है, ये बात ध्यान रखना। तो इसमें थोड़ा सा भी जो है वो नहीं होना चाहिए, आपका कमती नहीं होना चाहिए, बहुत कॉस्टली चीजें हैं ये इंटीरियर फिट आउट की, ठीक है। तो इसमें आपको डिटेल बनाना पड़ेगा पूरा का पूरा। जैसे हम लोग क्या करेंगे, पूरा का पूरा मेजरमेंट करेंगे, सारे के सारे जो है हमारा इसका मेजरमेंट करेंगे, ठीक है। पूरी पहला आइटम हमारा क्या बनेगा, पहला आइटम हमारा क्या बनेगा, चलो मैं एक, एक काम करता हूँ, आपको एक बीओक्यू दिखा Party मैं आपको बीओक्यू दिखाता हूँ, ठीक है, बीओक्यू दिखाता हूँ, उसमें आपको क्लियर हो जाएगा हमें क्या क्या कैलकुलेट करना होता है।
Partition wall.
<clears throat> तो देखो यहाँ पर हमारा क्या है, सबसे पहला आइटम है हमारा, अगर हम यहाँ देखेंगे तो सबसे पहला क्या है हमारा one twenty five thick full height both side gypsum board partition, ठीक है। फुल हाइट क्या है, जिप्सम बोर्ड पार्टीशन का आइटम है हमारा, ठीक। अब ये स्पेसिफिकेशन क्या है ये तो आपको देखने की जरूरत नहीं है भैया, ये हम बनाते भी नहीं है। अगर बनाना पड़ेगा तो देखना पड़ेगा भैया कि हमारा ड्राइंग के हिसाब से बीओक्यू जो बनता है वो ड्राइंग के हिसाब से बनता है। हम जो आर्किटेक्चरल ड्राइंग देखेंगे उसमें देखेंगे कि किस ग्रेड का हमारा <clears throat> gypsum board use करने के लिए कहा गया है, वो चीज़ के हिसाब से हम इसको देखेंगे, ठीक है। तो यह पहला आइटम हमारा क्या है, one twenty five M M thick board full height gypsum board partition, पहला ये आइटम हो गया। तो अभी जो हमने कैलकुलेट किया, जो अभी हम बता रहे थे, बात कर रहे थे कि जो हमारा बीओक्यू है, जो ड्राइंग है, ड्राइंग के हिसाब से हम पूरी की पूरी लेंथ कैलकुलेट करेंगे, समझ रहे हो, पूरी की पूरी लेंथ कैलकुलेट करेंगे और उसके बाद वो यहाँ पर डाल देंगे, ठीक, वो यहाँ पर डाल देंगे। नेक्स्ट क्या हमारा, उसके बाद है ड्यूरालाइन जिप्सम बोर्ड, ठीक है। उसके बाद क्या है, first skin in Duraline gypsum board. First skin क्या है हमारी, ये सेम ही होगी, ये दोनों सेम ही है। देखो इन दोनों में थोड़ा सा, किसी में सिंगल, किसी में क्या है हमारा एक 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 लेयर होगी और किसी में क्या है हमारी दो लेयर्स होंगी, ठीक है, डबल लेयर है, किसी में हमारी डबल लेयर होगी। तो इसमें क्या है, फर्स्ट स्किन में providing and fixing skin in part of which includes tapered edge thirteen M M, ये हो गया, स्क्रूज फिक्स्ड, ये मतलब दो दो लेयर्स हैं, समझ रहे हो, दो लेयर्स है हमारी किस चीज की, जिप्सम बोर्ड की, ठीक। एक तो बेस है, ये वाली जो है वो बेस है, ये full one twenty five M M thick का बेस बना दिया उसने, ठीक है, ये बेस बना दिया। उसके बाद उसने जो है फर्स्ट स्किन डाली ड्यूरालाइन जिप्सम बोर्ड, मतलब ये एक मटेरियल का मेक है, मटेरियल का मेक है, उसका उसका जिप्सम बोर्ड लगाया। इन दोनों की क्वांटिटीज में थोड़ा डिफरेंस है, ठीक है। कहीं पे जो है यहाँ पर जो हमारी क्वांटिटी में डिफरेंस इसलिए होगा कि कहीं पे जो है हमारी ये एक्स्ट्रा लग रही होगी, वो ड्राइंग्स में हमें पता चलेगा कहाँ पर एक्स्ट्रा लग रही है ये वाली gypsum board, first skin Duraline gypsum board, ठीक है। फिर क्या है, सेकंड स्किन, सेकंड जो लेयर है final skin in gypsum board, तो फाइनल स्किन लगा रखी है, तो ये इन दोनों की क्वांटिटी आपको सेम मिलेगी, ये दोनों क्वांटिटी सेम है, ठीक है। फाइनल लेयर मतलब उसके ऊपर हमने क्या किया है, फाइनल स्किन चढ़ाई है, providing and fixing second skin partition, दो दो लेयर है हमारी, ठीक है। पहली वाली जो लेयर हमारी कितने एम एम की है, वो थर्टीन एम एम थिक जो है हमारी किसकी है, थर्टीन एम एम थिक है, जिप रॉक की, ठीक है, जिप रॉक की thirteen M M thick gypsum board है। सेकंड वाली कितनी है, twelve M M five thick gyprock, ठीक, समझ रहे हो, दोनों में थिकनेस में अंतर है। पहली वाली जो लेयर है वो आपके थर्टीन एम एम की है, सेकंड लेयर कितने की है, twelve point five M M की। तो मतलब टोटल टोटल मिला के पच्चीस साढ़े पच्चीस एम एम की थिक हो जाएगी आपकी जिप्सम बोर्ड की थिकनेस, ठीक है। उसके बाद जो है नेक्स्ट नेक्स्ट क्या आइटम है, insulation with stone wool rock wool.
Mic off हो गया है सर, वॉइस नहीं आ रही है आपकी।
माइक आवाज नहीं आ रही है।
कितनी देर से नहीं बोल रहा, सुनाई दे रहा था। रॉक वूल मालूम है, रॉक वूल क्या होता है? रॉक वूल, रॉक वूल मालूम है? ग्लास वूल मालूम है कि नहीं मालूम है?
नहीं।
देखो ये ना इस टाइप का एक मटेरियल होता है, इंसुलेटेड मटेरियल होता है, ये इंसुलेटेड मटेरियल इस टाइप का, ठीक है। ग्लास वूल क्या है, ये इंसुलेटेड मटेरियल है, इस टाइप का मटेरियल होता है।
ए, ए, ए,
ये किसमें आता है, ये आपके Glass wool.
जी जी।
अगर तुम इसको हाथ पे लगाओ ना ये तो छिल देगा हाथ को,
पता है।
खुजली हो जाती है।
खुजली हो जाएगी पूरी। तो ये किस लिए आता है, ये इंसुलेटेड मटेरियल है। ये क्या है, ये इंसुलेटेड मटेरियल है, साउंड प्रूफ करने के काम आता है हमारे, साउंड प्रूफ करने के लिए काम, क्योंकि हम तो पार्टीशन वॉल बना रहे हैं, तो पार्टीशन वॉल तो टेम्परेरी वॉल्स है, तो उसके बीच में इसको फिल किया जाता है। जो पार्टीशन दो लेयर होती है ना, दो पार्टीशन की जिप्सम बोर्ड की लेयर होती है, तो उसके बीच में हम एंगल्स को लगाते हैं। एंगल की फ्रेमिंग उसमें देखोगे पूरे डिटेल में लिखा हुआ है कि एंगल का कितने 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 स्पेस पे होना चाहिए एंगल और कैसे लगना चाहिए एंगल एस I ji आई के, तो वो लिखा हुआ है उसमें। तो उसके बीच में हम इसको फिक्स कर देते हैं, तो ये इंसुलेटेड मटेरियल का काम करता है ताकि इंसुलेशन रहे, मतलब नॉइज इधर उधर ना जाए पार्टीशन वॉल के अंदर, ठीक है। तो इसलिए हम इसको यूज करते हैं एज ए इंसुलेटेड मटेरियल, ठीक। <clears throat> उसके बाद जो है ये आपका ये extra for cladding, P D F, ply और एम डी एफ क्या होता है, ये क्या है फॉर जिप्सम बोर्ड, ये क्या होता है, एम डी एफ क्या होता है मालूम है? एम डी एफ
एम डी एफ board है सर।
हाँ, मतलब गत्ते प्लाईवुड से थोड़ा डिफरेंट होता है।
प्लाईवुड से प्लाईवुड से कम कॉस्टली रहता है।
मतलब वो तुम कहते हैं जो बोर्ड नहीं लगाते हैं यार हम लोग बचपन में,
हाँ। एक दोनों सर।
दो, दोनों सरफेस बहुत प्लेन रहता है।
हाँ हाँ, जैसे अपन बचपन में जो स्कूल में एग्जाम देने के लिए बोर्ड ले आते थे, वही एक ढंग से कह सकते हैं एम डी एफ बोर्ड है वो, बट उसकी थिकनेस थोड़ी ज्यादा होती है।
हार्ड बोर्ड।
हाँ, कार्डबोर्ड जो होता है उसकी थिकनेस ज्यादा होती है और हार्ड होता है, ये हार्ड होता है। ये कहाँ लगाते हैं? जहां पर कि हमें बेस को स्ट्रांग बनाना हो, जहां पर टीवी वगैरह लगेंगे ना, पैनल्स वगैरह लगेंगे, वहां पर हम इसको लगाते हैं। जहां पर कोई चीज आपको एंकर करनी हो बाद में, समझ रहे हो, जहां पर कोई चीज आपको बाद में एंकर करनी हो, टीवी वगैरह टांकना हो, उस जगह पे उन चीजों पे हम लोग एम डी एफ बोर्ड का यूज करते हैं, हार्ड सरफेस देते हैं पीछे से, ठीक। तो वहां पर ये लगता है एम डी एफ। उसके बाद जो है नेक्स्ट क्या है हमारा, full height glazed partition with proprietary sections. ये क्या है? फुल हाइट ग्लेज्ड मतलब फुल हाइट ग्लास, ग्लास का मतलब समझ रहे हो, ग्लास का बना हुआ है। जो हमारा फ्रंट जो होता है, देखो अगर हम ड्राइंग्स में देखेंगे तो हमारे ड्राइंग्स में ना चारों तरफ से जो है वो नहीं है हमारा ग्लास, मतलब बिल्डिंग जो है वो चारों तरफ से क्लोज नहीं है। कुछ जगह पे ऐसा होगा जैसे ये वाली ये वाली वॉल देख रहे हो, ये वाली वो वॉल है फ्रंट वाली, तो ये क्या है हमारी ग्लास से बनी हुई है, ग्लास से बनी हुई है, ठीक है। तीन साइड से तो हमारी जिप्सम बोर्ड है, लेकिन फ्रंट से क्या है ये ग्लास, तो ये इस वाली इस टाइप की वॉल को हमें अलग से काउंट करना पड़ेगा, ठीक। उसके बाद क्या है नेक्स्ट आइटम क्या है, one twenty five baffle above, baffle above gypsum board. ये क्या है, ये क्या है कि जो जो हमारा जो कई बार क्या होता है, हम लोग इसको बनाते हैं, जैसे हमारा ये होता है, जैसे जो हमारी ये है ना <clears throat> मैं दिखाता हूँ आपको, जैसे ये जो आइटम है हमारा, ये क्या है हमारा, ये जो है ना, ये ये जो ये हमारी क्या है एक्चुअली, ये ग्लेज्ड है, ये बाहर की तरफ से क्या है, ये बिल्डिंग ग्लास की बनी हुई है, ग्लास की बनी हुई है, ठीक है, ग्लास की बनी हुई है। तो क्या होता है, हम लोग उसको जो तुमने देखा होगा ग्लास के कई जगह ऑफिसेज वगैरह में क्या लगाते हैं, कर्टेन लगा लेते हैं, पर्दे लगाते हैं। वे, वे, वेनेटियन देखे होंगे तुमने, रोलर रोलर जो खींचने वाले जो होते हैं वो, तो उसको कवर करने के लिए क्या करते हैं हम लोग, वहां पर बैफल बनाते हैं, बैफल वॉल, बैफल लगा देते हैं, ठीक है, उस चीज को कवर करने के लिए। या कई जगह पे जैसे तुम्हारा ये बना हुआ है, क्या बोलते हैं, जैसे तुमने प्रोजेक्टर का देखा होगा, प्रोजेक्टर स्क्रीन लगा होता है, तो प्रोजेक्टर स्क्रीन के आगे से एक इस तरह से हम लोग क्या करते हैं, प्रोजेक्टर स्क्रीन के आगे ना हम लोग क्या करते हैं, ऐसे बना देते हैं, इस तरह से ऐसे ऐसे क्रिएट कर देते हैं, और प्रोजेक्टर स्क्रीन को हाइड कर देते हैं, ऐसे ऐसे करके प्रोजेक्टर स्क्रीन को यहाँ पीछे जो प्रोजेक्टर स्क्रीन है तुम्हारा, जब फोल्ड हो जाएगा तो उसके अंदर चला जाएगा, और जब खोलना होगा तो हम इस तरह खोल देंगे नीचे से, ठीक है। तो इस तरीके से हमने बना रखा है क्या चीज, बैफल, इसको कहते हैं बैफल, ठीक है। तो वो इसके लिए काम आता है। यहाँ पर वो किसका बना रखा है, जिप्सम बोर्ड का बना रखा है उन्होंने, one twenty five M M thick zip जो है उसका बना रखा है, ठीक। उसके बाद क्या है ये हमारा नेक्स्ट है कॉलम एंड वॉल पैनलिंग। अभी मैंने बात किया था ना, कॉलम एंड कॉलम पे भी क्या कर रखा है उसने, कवर कर रखा है, कॉलम को भी जिप्सम बोर्ड से कवर किया हुआ है, तो उसकी क्वांटिटी अलग से दिखा रखी है। एम डी एफ बोर्ड कहीं पे प्लाईवुड से है, कहीं पे एम डी एफ बोर्ड लगा रखा है उसने, ठीक है। Column and wall panelling with twelve twelve M M thick वो दिखा रखा है, और ड्राइंग में हमें देखना पड़ेगा जब आप कैलकुलेट करोगे क्वांटिटीज को, ठीक, कॉलम एंड वॉल्स के लिए। फिर क्या, gypsum board boxing with G I frame, gypsum board की बॉक्सिंग कर रखी है जी आई फ्रेम से चारों तरफ से जिप्सम बोर्ड की वो है। अब वो जिप्सम बोर्ड का लगा रखा है उसने, यहाँ पर पूरा डिटेल दे रखा है। क्या जिप्सम बोर्ड भी तो किसी के ऊपर लगेगा ना, जी आई फ्रेमिंग की होती है उसकी, तो जी आई फ्रेमिंग के लिए उसने क्या लिखा हुआ है, providing and making providing and making box form out one forty eight M M, forty eight M M का जी आई क्या है, frame at spacing not exceeding छह सौ दस एम एम, मतलब दोनों दो दो वर्टिकल मेंबर के।